एवरीवन, सभी का स्वागत है। एसएससी के तरफ से जो gd का वैकेंसी निकल कर आया है उसमें फॉर्म भरने में बहुत सारे स्टूडेंट को प्रॉब्लम होता है। तो आज मैं पूरा क्लियर कर देता हूँ कि किस तरह से आपको फॉर्म भरना है बिना कोई गलती किए हुए, ताकि आपको रिजेक्शन का सामना ना करना पड़े। तो आप लोग थोड़ा देखते रहिएगा ध्यान से, मैं बहुत शॉर्ट टाइम में आपको पूरा जानकारी दे दूंगा ताकि आप फॉर्म को ईजिली भर सके। तो सबसे पहले आप एक नंबर में यहाँ देख रहे होंगे कैंडिडेट नेम। तो इसमें आपका जब रजिस्ट्रेशन आप करोगे उस टाइम आपका नाम यहाँ ऑटोमेटिक शो करेगा। बाकी आप चेंज करना चाहते हो नाम को फाइनल जो है फॉर्म में तो आप बदल सकते हो, वहाँ पे उसके लिए दिया हुआ है दो नंबर में। फादर्स नेम आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा, मदर्स नेम आ जाएगा। कब आएगा? जब आप रजिस्टर रहोगे एसएससी के वेबसाइट पे तो आपका ऑटोमेटिक आएगा, और नहीं तो आपको पहले रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। जो न्यू स्टूडेंट हैं वो पहले रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, और किस तरह रजिस्ट्रेशन करना है वो भी मैं आपको अदर वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। आगे चलते हैं तो चार नंबर में मदर्स नेम है, पाँच नंबर में डेट ऑफ बर्थ है, तो आप ऑलरेडी भी आ जाएगा। एज एज ऑन इतना का ये ऑटोमेटिक शो करेगा, चौबीस पॉइंट फाइव यहाँ शो कर रहा है तो आपका भी उस हिसाब से शो करेगा। जेंडर मेल है, कैटेगरी आपको जो कैटेगरी से है उस कैटेगरी के आप दे दोगे। नेशनलिटी आपका इंडियन आ जाएगा। मार्क ऑफ विजिबल आइडेंटिफिकेशंस आप कुछ भी दे देना, मोल वगैरह होगा आपका हैंड्स लेग में तो वो सब आप दे सकते हो। मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन बोर्ड आप लिख लोगे। मैट्रिक का रोल नंबर आपको लिखनी है, मैट्रिक ईयर ऑफ पासिंग लिखना है, किस साल आप पास किए हो वो आपको मार्कशीट में लिखा हुआ मिल जाएगा। एज रिलैक्सेशन आपको लेना है क्या, sorry whether you are an ex serviceman आप नो लिखे होगे इसमें। डेट ऑफ ज्वाइनिंग ये सब तो भरना ही नहीं है, अगर आप नो कर दोगे तो ये सब बंद हो जाएगा। उसके बाद आ जाते हैं fourteen point six date of joining, ये सब आपको देखनी नहीं है, ठीक है। उसके बाद वेदर सीकिंग एज रिलैक्सेशन, अगर आप एज रिलैक्सेशन आप ले रहे हो, ओबीसी वाले हो, एस सी एस टी वाले हो, तो आप यहाँ पे एस करोगे, ठीक है। Are you a national cadet corps NCC, NCC का details जो है एनसीसी वाले बच्चे अच्छे से जानते हैं, आपको किस कैटेगरी का एनसीसी सर्टिफिकेट मिला हुआ है वो वहाँ यहाँ पे आप लिख लोगे। अगर आपको पता नहीं है तो आपके सर्टिफिकेट में पूरा डिटेल लिखा हुआ रहता है, ठीक है। उसके बाद आप देखिए प्रेफरेंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर, आपको एग्जाम सेंटर जो है तीन सेंटर्स का चूज करना है, आपको जिस रीजन से आप भरे हैं तो आप चूज कर सकते हो। डोमिसाइल आपका किस स्टेट या यूटी से है, डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल्स आपको लिखनी है, डिस्ट्रिक्ट का नाम। I have, इसमें आपको अगर रिजर्वेशन लेना है तो यस करना है, लेने नहीं है तो नो करना है। अब आ जाते हैं ट्वेंटी पॉइंट थ्री में, ओरिजिन आपका कौन सा स्टेट है, ओरिजिन डिस्ट्रिक्ट आपको लिखनी है। कैंडिडेट बिलोंग्स टू नक्सल या मिलिट्रिशियंस तो यस करना है, नहीं करना है तो नहीं करना है। ये आपको कहाँ मिलेगा, तो आपका नक्सल इफेक्टेड है क्या, आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा, आप अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। ये आपको पता भी होगा।
प्रेफरेंस ऑफ पोस्ट, तो इसमें कोड बटा हुआ है कि कौन सा, जैसे बीएसएफ का कोड है, सीएसएफ का कोड है, सीआरपीएफ का कोड है, वो मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ, तो आप वहाँ से देख के स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पे फिल कर दोगे। आपको कौन सा पोस्ट पहले रखना है उस कोड को पहले लिखोगे, ठीक है। कंफर्मेशन के लिए एक और दे दिया गया है आपको। हायर हायर क्वाली एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको जो सबसे अधिक आप पढ़े हो वो लिखना है, और डिटेल ऑफ क्वालिफाइंग एजुकेशन है तो इसमें आपको टेंथ का लिखना है, क्योंकि इसमें टेंथ का ही जो है क्वालिफिकेशन मांगा गया है। इसमें आपका पूरा डिटेल लिखना है, स्टेटस आपका क्या है तो पास लिखोगे, पासिंग ईयर लिखना है आपको, यूनिवर्सिटी नेम लिखना है, नेम ऑफ बोर्ड लिखना है, रोल नंबर लिखना है, परसेंट लिखना है, ठीक है। और जो सीबीएसई से होंगे वो सीजीपीए लिखेंगे। Do you want to make your personal, तो इसमें भी येस नो आप कर सकते हो अपने हिसाब से, इससे कोई प्रभाव आपको नहीं पड़ेगा। इसके बाद आते हैं सिग्नेचर, आपको अपलोड करना है बीस के बी से पचास के बी के बीच। उसके बाद अपलोड करना है आपको, sorry upload a photo, photo करना है बीस से पचास के बीच, ठीक है। और सिग्नेचर करना है दस से बीस के बी के बीच। आप इसमें देखिएगा कि विजिबिलिटी इसमें अच्छा होना चाहिए, दिखना अच्छा चाहिए, बाकी लेंथ वगैरह जो है वो थोड़ा कम ज़्यादा चलता है। और केबी में जो है जितना केबी दिया गया है उसी के बीच होना चाहिए और क्लियर दिखना चाहिए। आप थोड़ा अच्छे से देख लेना, नहीं तो यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो जाने की संभावना पूरा पूरा रहता है, ठीक है। Whether the photo has been taken on after इतना, तो इसमें आप एस कर दोगे और बाकी आपका फॉर्म पूरा कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ एग्री और ये जो दिया हुआ है इंटर टेक्स्ट, उस पर आप देख के अच्छे से टेक्स्ट कर दोगे और यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करोगे, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आप फॉर्म भर लोगे, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए। बाकी कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उस तरह का वीडियो आपको बता दूंगा या कमेंट पे ही आपके क्वेश्चन का जवाब देने का प्रयास करूंगा। बाकी चैनल पे अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस चैनल पे जितने भी ज़रूरी जानकारी होती है मैं आपको देता रहता हूँ। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक बटन दबा देना और चैनल पर नहीं होता तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अपकमिंग वीडियोज़ के लिए।